नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आप सभी का UP Warriors versus RCB women के MPL Opinio के इस वीडियो में। एज यूजुअल अपने इस वीडियो में हम match analysis के ऊपर चर्चा करेंगे, पिच रिपोर्ट देखने का प्रयास करेंगे और उसके बाद देखेंगे कि ऑन द पेपर कौन सी टीम मजबूत है, कौन सी टीम कमजोर है और दोनों टीम, टीमों में कौन-कौन से मुख्य खिलाड़ी मौजूद हैं। इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे और अंत में जाते जाते ये भी देखेंगे कि MPL Opinio पे इस मुकाबले से रिलेटेड आप कौन-कौन से सवाल पा सकते हैं और उनका कितने आसानी से जवाब देकर अपने झोली में खूब सारे पैसे भी डाल सकते हैं। इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे वीडियो में, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी व्यूअर्स से यही आग्रह है, यही अनुरोध है कि गुरु अगर आपको हमारे अपडेट्स, हमारी ये जो पूरी इंफॉर्मेशन है पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन की घंटी दबाना मत भूलिएगा। तो वीडियो में match analysis देख सवाल क्या MPL Opinio पे मिलेंगे, इन सभी पर चर्चा करने से पहले चर्चा कर लेते हैं कि MPL Opinio पे खेलने के स्टेप क्या हैं। सबसे पहले जिस भी मुकाबले में आपको इन्वेस्टमेंट करना है वो मुकाबला चूज कर लेना है। उसके बाद इस तरीके से स्क्रीन पर क्वेश्चंस आपके आ जाएंगे, उसका Yes No में आप जवाब दे सकते हैं। जो दूसरा स्टेप है वो ये कहता है कि उस क्वेश्चन का आपको प्राइस भी सेट कर लेना है पॉइंट फाइव से लेकर नाइन पॉइंट फाइव के बीच में। तीसरा स्टेप आपको कहता है कि भैया नंबर ऑफ शेयर्स खरीद लेना है। जब आप नंबर ऑफ शेयर्स खरीद लेंगे तो number of shares into price जो आपने सेट किया हुआ है उतने पैसे अगर आपका ओपिनियन सही रहा तो आपके झोली में आ जाएंगे। तो ये पूरा प्रोसेस रहा कि कैसे MPL Opinio पे खेलें। अब आ जाते हैं कि match analysis पार्ट क्या है, कैसे भैया आप MPL Opinio पे match analysis जानने के बाद इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो match analysis की बात करें तो पिच रिपोर्ट सबसे पहला हमारा प्रोसेस होता है। एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में मुकाबला होने वाला है। आपको भी पता है कि बहुत कुछ यहां पे बताने को नहीं है। बैटिंग फेस्ट होने वाले है, होने वाला यह मुकाबला है। खूब सारे रन बनेंगे, आसानी से रन बनेंगे और जो भी बल्लेबाज टिक कर खेलेगा, मजबूती से खेलेगा, उसके लिए यहां पे रन ही रन है। अब आ जाते हैं यूपी वॉरियर्स के संभावित ग्यारह पर नजर डाल लेते हैं। भैया अपने आखिरी दो मुकाबले यूपी वॉरियर्स जीत कर इस मुकाबले में उतरेगी। तो आपको भी पता है कि कोई भी अपने विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ छेड़छाड़ नहीं करता है, तो एलिस हेली भी नहीं करने वाली है। यही संभावित ग्यारह होने वाला है, कोई भी फेरबदल आपको प्लेइंग इलेवन में नहीं दिखेगा। कौन कौन से मुख्य खिलाड़ी हैं इस पर अगर हम चर्चा करें तो बल्लेबाजों में हीली हैं, अट्टापट्टू हैं, ग्रेस हैरिस हैं। और ग्रेस हैरिस का बल्ला जमकर बोल रहा है गुरु। पिछला मुकाबला भी हैरिस ने अपने बल्लेबाजी के दम पे जिताया था। मेन स्पिनर्स की बात करें तो Ecclestone, Rajeshwari Gayakwad, Grace Harris, Athapaththu, Deepti Sharma. आपको बताते चलूं कि ये ग्रेस हैरिस जो है पावर प्ले के ओवरों में गेंदबाजी करती हुई दिखेंगी, क्योंकि भैया जो ऑफ स्पिन की कमजोरी है मंधाना की, उसका फायदा उठाने का प्रयास कौन करेगा, हीली करेंगी, जिस वजह से ये मंधाना के खिलाफ आपको गेंदबाजी करती हुई दिखेंगी। वहीं एक्लेस्टोन का फॉर्म जबरदस्त है। मेन पेसर में अंजलि सरवानी, डेथ ओवर्स में एक्लेस्टोन और दीप्ति शर्मा, ये श्योरिटी है भैया। इतना बेहतरीन स्पिन कॉम्बिनेशन आपको कहीं मिलेगा भी नहीं।
अब आ जाते हैं आरसीबी के संभावित ग्यारह पर नजर डाल लेते हैं। बहुत कुछ बदलने को है नहीं, यही संभावित ग्यारह आपको खेले, खेलने, खेलते हुए मिलेगी और बदलाव भी नहीं करेंगे। हालांकि अपने दो मुकाबले हार कर आ रही हैं, तो जोरदार वापसी करने का प्रयास स्मृति मंधाना का यूपी वॉरियर्स के खिलाफ होना चाहिए। अगर यहां पे हार आएगी तो भैया टॉप थ्री में जगह बना पाना फिर मुश्किल हो जाएगा इनके लिए। अगर मुख्य खिलाड़ियों की बात करें तो मेन बल्लेबाज में मंधाना है, पेरी है, डिवाइन है, ऋचा घोष है, जिसमें सबसे ज्यादा बल्ला किसका बोल रहा है, कंसिस्टेंट कौन है, पेरी है। वहीं मंधाना का भी कुछ मुकाबलों में इस साल बल्ला बोला है, लेकिन कंसिस्टेंटली नहीं बोल रहा है, यही कॉज ऑफ कंसर्न है। मेन स्पिनर्स की बात करें तो जॉर्जिया वेरहम, एस मोलिनक्स, आशा शोभना, श्रेयंका पाटिल। मुख्य गेंदबाजों में रेणुका ठाकुर और डेथ ओवर्स की बात करें तो जॉर्जिया वेरहम, एस मोलिनक्स। अब आ जाते हैं कुछ सवालों पर नजर डाल लेते हैं कि गुरु इस मुकाबले से रिलेटेड कैसे सवाल MPL Opinio में मिलेंगे और कितने आसानी से अगर आपको match analysis पता है तो उनका जवाब देकर आप खूब सारे पैसे झोली में डाल सकते हैं। पहला क्वेश्चन है UP to win the match versus Bangalore. तो एम चिन्नास्वामी मुकाबला है जिस टीम में मंधाना हो, डिवाइन हो, पेरी हो, ऋचा घोष हो, एस मेघना हो, फिर आप उसी को बैक करना चाहेंगे तो एक बार फिर से मैं बेंगलोर को ही बैक करूंगा और यहां पर यस लगा दूंगा, अपना ओपिनियन, प्राइस सेट कर लूंगा, क्वांटिटी खरीद लूंगा और अपने ओपिनियन को MPL Opinio पे प्लेस कर दूंगा। दूसरा क्वेश्चन है will UP score more sixes than Bangalore in the match. तो मैं तो बैंगलोर के साथ ही जाऊंगा, इसका नो सेट करूंगा, प्राइस सेट कर दूंगा, क्वांटिटी मतलब शेयर्स खरीद लूंगा, फिर उसके बाद अपना ओपिनियन प्लेस कर दूंगा। भाई आरसीबी फैंस तो दिल से हैं, जिस वजह से इसको नो करूंगा, लेकिन यूपी वॉरियर्स में भी दमखम है। फिर तीसरा question, will UP score more fours. तो जब छक्के बैक कर रहा हूं मैं बेंगलोर को, तो चौके भी मैं बेंगलोर को ही बैक करूंगा, इसका भी आंसर नो करूंगा, प्राइस इसका सेट कर लूंगा, क्वांटिटी मतलब नंबर ऑफ शेयर्स खरीद लूंगा, फिर उसके बाद अपना ओपिनियन MPL Opinio पे मैं प्लेस कर दूंगा। ये ऐसे कुछ सवाल आपको मिल सकते हैं, नोट करिएगा। ये मेरा match analysis था। मेरे हिसाब से बेंगलोर की बल्लेबाजी काफी मजबूत है। मैं मंधाना को बहुत बड़ा हिटर मानता हूं, पेरी को बहुत बड़ा हिटर मानता हूं, डिवाइन से बड़ा हिटर शायद ही आप अंतर्राष्ट्रीय पटल पे किसी को देखेंगे। ऋचा घोष अपने आप में एक बड़ी सुपरस्टार खिलाड़ी हैं। एस मेघना का भी फॉर्म जबरदस्त है, जिस वजह से मैं अगर एम चिन्नास्वामी स्टेडियम पर भैया मुकाबला होगा तो बेंगलोर को फेवरेट मानूंगा। बेंगलोर के ही बल्लेबाज मेरे हिसाब से चौके और छक्के ज्यादा मारना चाहिए, जिस वजह से मैंने ये अपना ओपिनियन बताया। आप अपने match analysis के हिसाब से अपना ओपिनियन प्लेस करिएगा। और हां, वीडियो में कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर दाग दीजिएगा कि ये इंफॉर्मेशन आपको कैसा लगा। मिलेंगे आपसे अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।